नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News. मैं हूं निधि आपके साथ और इस खास सेगमेंट में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी खबर की जो इस वक्त काफ़ी सुर्खियों में बनी हुई है। जी हां, हम बात कर रहे हैं Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा की, जो हाल ही में मध्य प्रदेश से होकर गुजरी है और अब राजस्थान का रुख कर लिया है। लेकिन मध्य प्रदेश में इसका काफ़ी प्रभाव देखने को मिला है। क्या कुछ फायदा यहाँ पर कांग्रेस को देखने को मिल सकता है, इसी बारे में चर्चा करेंगे। मेरे सहयोगी सुनील इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। सुनील जी, आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा का मध्य प्रदेश में किस तरह का असर देखने को मिल सकता है?
जी निधि, बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब से Rahul Gandhi की यात्रा मध्य प्रदेश में प्रवेश की है तभी से कांग्रेसियों में काफ़ी उत्साह देखने को मिला था। जब से कहा जा रहा था कि Rahul Gandhi की यात्रा जब बुरहानपुर से इंटर करेगी तो कांग्रेस के क्या हाल रहेंगे, क्या उनमें उत्साह रहेगा, लेकिन जब से बुरहानपुर से कांग्रेस की यात्रा या कहें Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा इंटर की थी, तभी से कांग्रेसियों में काफ़ी उत्साह देखने को मिला। भाजपा इतने समय में काफ़ी हमलावर रही, लेकिन बुरहानपुर से जैसे जैसे यात्रा आगे बढ़ती रही वैसे वैसे हमने देखा कि कांग्रेसियों की संख्या बढ़ती ही रही और हमने देखा कि जिस तरह से आदिवासी बेल्ट में भी उसका काफ़ी उत्साह देखने को मिला। और जब बाबा साहब की अंबेडकर की प्रतिमा पर Rahul Gandhi की यात्रा पहुंची तो वहाँ जन सैलाब देखने को मिला और जैसे जैसे इंदौर में यात्रा पहुंची तो वहाँ पर भी काफ़ी उत्साह देखने को मिला।
जी।
हमने इस चीज़ को कवर भी किया था और हमने आगे जाकर जब उज्जैन में यात्रा पहुंची तो जन सैलाब और बढ़ता गया। लेकिन इसका फ़ायदा कांग्रेस को कितना मिलता दिखता है ये तो आने वाला वक्त बताएगा। और इस जगह मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ निधि, कि यहाँ पर बीजेपी भी काफ़ी हमलावर रही और कयास लगाए जा रहे थे कि इसी बीच कोई कांग्रेस के बड़े नेता बीजेपी में शामिल हो जाएंगे, लेकिन सिर्फ एकमात्र वो नरेंद्र सलूजा जो कि मीडिया संयोजक थे या मीडिया समन्वयक थे, वो उसको ही बीजेपी अपनी पार्टी में ला पाई।
जी।
लेकिन आगे आगे जाकर इसका क्या फ़ायदा मिलेगा ये देखना होगा।
जी, तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा को लेकर तमाम कांग्रेसी काफी उत्साहित हैं और ये उम्मीद भी लगा रहे हैं कि इसका फायदा आने वाले दिनों में कांग्रेस को जरूर मिलेगा। फिलहाल इन तमाम जानकारियों के लिए सुनील जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। MP News पर अन्य खबरें लगातार बनी हुई है, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. धन्यवाद। एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP News TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।